स्विस एल्प्स अफ़गानिस्तान से बहुत दूर हैं, पर यही वो जगह है जहां फरीबा और Yulduz हाशिमी Paris Olympics के लिए ट्रेनिंग कर रहे हैं। ये बहनें एक स्पेशल टीम का हिस्सा हैं जिन्हें कई महीनों की अनिश्चितता के बाद olympics में अफ़गानिस्तान का प्रतिनिधित्व करने के लिए चुना गया है। दोनों एक साथ olympics में हिस्सा लेंगी, जिसे लेकर वो बेहद खुश हैं।
Me and my sister.
मैं और मेरी बहन बहुत खुश हैं। हम एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं। हम सारी रेस और ट्रेनिंग इकट्ठे कर रहे हैं।
Yulduz और फरीबा स्विट्जरलैंड में मौजूद वर्ल्ड साइकिलिंग सेंटर में रहती हैं। ये दुनिया उत्तरी अफ़गानिस्तान के सुदूर और रूढ़िवादी प्रांत फारियाब से काफ़ी अलग है, जहां ये दोनों बहनें पली बढ़ी। वहां इन दोनों बहनों ने साइकिल चलाना सीखा। शुरुआती प्रतियोगिताओं में वो लड़कों के वेश में हिस्सा लेती थीं। उन्होंने कभी olympics में हिस्सा लेने का सपना भी देखा था, और वो भी तब जब लोगों ने उन्हें साइकिल चलाता देख उन पर पत्थर बरसाए थे। जब 2021 में तालिबान अफ़गानिस्तान की सत्ता पर काबिज हुआ तो उसने महिलाओं के अधिकारों पर कई पाबंदियां लगा दी। अपने भविष्य को लेकर चिंतित इन दोनों बहनों ने देश को छोड़ने के लिए साइकिलिंग जगत के लोगों से संपर्क किया।
When you go to Olympics, would you be thinking about Afghan women?
Of course, always.
बिल्कुल, मैं हर वक्त अफगान महिलाओं के बारे में सोचती हूँ। अफ़गानिस्तान में महिलाओं के लिए सब बंद कर दिया गया है। मैं उम्मीद करती हूँ कि वो महिलाओं के लिए सभी चीज़ों को खोल देंगे ताकि महिलाओं की पहुंच उन चीज़ों तक हो।
पेरिस में Yulduz और फरीबा अफ़गानिस्तान की स्पेशल जेंडर अफगान ओलंपिक टीम का हिस्सा होंगी, जिसमें तीन पुरुष और तीन महिलाएं होंगी। पिछले कई महीनों से इस बात पर संदेह बना हुआ था कि क्या तालिबान olympics में केवल पुरुषों की टीम भेजेगा या नहीं, पर इस निर्णय ने उस संदेह को दूर कर दिया। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी का कहना है कि Paris Olympics में किसी भी तालिबान अधिकारी को जाने नहीं दिया जाएगा।
It was in dream for when I'm.
ओलंपिक बचपन से ही मेरा सपना था, जब से मैंने साइकिल चलाना शुरू किया था। मैं अफ़गानिस्तान से आई हूँ और मैं सभी के लिए, खासकर अफ़गानिस्तान में मौजूद महिलाओं के लिए पूरा जोर लगा दूंगी।